Hello friends, welcome to my study fit channel. दोस्तों आज मैं motor fitness test के अंतर्गत JCR test के बारे में बता रही हूँ। एंड दोस्तों इससे पहले मैं AAHPERD यूथ फिटनेस टेस्ट के बारे में पूरे डिटेल में बता चुकी हूँ, उस वीडियो को आप वॉच कर सकते हैं। एंड दोस्तों यदि आप फिजिकल एजुकेशन के किसी भी कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स जैसे TGT, PGT, KVS, NVS, LT आदि की तैयारी कर रहे हैं तो बेस्ट तैयारी के लिए आप मेरे चैनल पे सभी वीडियोज को वॉच कर सकते हैं। सभी वीडियोज मेरे चैनल पे सिलेबस के अकॉर्डिंग पड़े हुए हैं। एंड दोस्तों डेली बेसिस पे एमसीक्यूज भी बनाए जा रहे हैं जो आप डेली बेसिस से प्रैक्टिस कर सकते हैं। तो दोस्तों चलिए चलते हैं आज के टॉपिक पर, JCR test पर। दोस्तों जैसे कि JCR test जो होता है वो motor fitness test मापने के लिए बनाया गया है। दोस्तों यह JCR test 1947 में ब्रेंट ई फिलिप्स द्वारा बनाया गया। दोस्तों इसकी रिलायबिलिटी यानी विश्वसनीयता जो है 0.91 से 0.97 तक होती है। दोस्तों इस परीक्षण को सबसे पहले AAHPERD की शोध पत्रिका रिसर्च क्वार्टरली में प्रकाशित किया गया और इसको motor fitness test के अंतर्गत रखा गया है। दोस्तों इसमें तीन टेस्ट आइटम्स रखे गए हैं motor fitness test मापने के लिए। जैसे कि इस टेस्ट का नाम है JCR, इसी JCR के नाम से तीन टेस्ट आइटम्स रखे गए हैं। जे से जंपिंग, सी से चिनिंग, आर से रनिंग, यानी जंपिंग, चिनिंग, रनिंग। जंपिंग से तात्पर्य Vertical jump, चिनिंग से तात्पर्य chin ups और रनिंग से तात्पर्य Shuttle run. Vertical jump दोस्तों मस्क्यूलर पावर ऑफ लेग यानी कि एक्सप्लोसिव पावर ऑफ लेग का मेजर करता है, यानी जो हमारे पैरों की विस्फोटक शक्ति होती है उसको मापन करता है, मेजर करता है। एंड चिनअप जो, जो होता है दोस्तों वो हमारे arm and shoulder strength and endurance को मापता है, यानी हमारी बांह और कंधों की शक्ति और सहनशीलता को मापन करता है, ध्यान में रखिएगा विशेष रूप से। एंड Shuttle run दोस्तों स्पीड एंड एजिलिटी को मापता है। तो दोस्तों Shuttle run इसमें दस गुणे दस यार्ड का होता है, दस गुणे दस यार्ड, दस यार्ड यानी कि तीस फीट। दोस्तों दोस्तों यहाँ पे हम इस तीनों के बारे में थोड़ा डिटेल में बताते हैं कि vertical jump, chin up, shuttle run होता क्या है।
तो सबसे पहले तो हम बताएंगे कि ये JCR test का पर्पज क्या है। जैसा कि मैं बता चुकी हूँ कि JCR test का पर्पज है किसी व्यक्ति की गामक क्षमता योग्यता यानी कि motor fitness test को मापना। क्वेश्चन आ जाएगा कि JCR test क्या मापता है, तो motor fitness test मापता है, यानी कि किसी भी व्यक्ति की गामक क्षमता यानी कि मोटर फिटनेस को मापने के लिए बनाया गया है। यह पैरों की शक्ति, हाथों की शक्ति, सहनशीलता, गति एवं चपलता आदि को मापता है। अब बात करते हैं दोस्तों, ये जो है इसका कर्ता क्या है, यानी किसके लिए बनाया गया है, यह कॉलेज छात्र के लिए बनाया गया है। अब बात करते हैं इन तीनों के बारे में, vertical jump, chin ups and shuttle run. Vertical jump क्या होता है दोस्तों, जैसा कि इसके नाम से भी विदित हो रहा है, Vertical jump का पर्पज क्या होता है, इसका उद्देश्य क्या होता है, यह हमारे एक्सप्लोसिव पावर ऑफ लेग यानी कि पैरों की पेशियों की विस्फोटक शक्ति को मापता है, ठीक है। एंड टेस्ट एरिया इसका कैसा होता है Vertical jump का, तो इसमें एक दीवार पर मापन स्केल लगा होता है, जैसा कि चित्र में दिखाई दे रहा है, एक दीवार पर मापन स्केल लगा होता है, एक औसत ऊंचाई से ऊपर अंकित किया जाता है। एंड दोस्तों इसका एडमिनिस्ट्रेशन ऑफ टेस्ट यानी प्रोसीजर क्या होता है, प्रक्रिया क्या होता है परीक्षण की, तो इसमें क्या होता है कि कर्ता जो होता है यानी जो कर्ता होता है वो दीवार के पास वाले हाथ से दीवार पर अंकित मापन स्केल को छूता है और उस जगह पर पेंसिल या चौक से निशान लगा दिया जाता है, यानी कि जितना उसका हाइट है उस हाइट के हिसाब से अपने हाथ से ऊपर करके हाथ को एक जगह वहां पे छूता है, स्केल को छूता है और वहीं पर जहां पे छूता है वहीं पे पेंसिल या चाक से निशान लगा दिया जाता है। उसके बाद परीक्षक के संकेत करते ही कर्ता ऊपर की तरफ दीवार के समानांतर जंप करता है और अधिक ऊंचाई पर हाथों की उंगलियों से छूने का प्रयास करता है। इस दौरान उसके हाथ पर पाउडर लगा होता है, जिससे जहां पे वो जंप करके छूता है वहां पे निशान स्पष्ट दिखाई दे। स्कोर कैसे किया जाता है दोस्तों, जहां पे वो प्रारंभिक लाइन, प्रारंभिक चिन्ह और अंतिम चिन्ह के अंतर को देखा जाता है कि इसने जंप करके कितना का कितना ऊंचा जंप किया है प्रारंभिक लाइन से अंतिम लाइन तक में। इसमें कर्ता को तीन चांस दिए जाते हैं और सबसे अंतिम अवसर को स्कोर हेतु मान लिया जाता है।
नेक्स्ट है दोस्तों चिनअप। चिनअप क्या होता है? जैसा कि आप सभी लोग जानते हैं चिनअप क्या होता है। इसका पर्पज होता है भुजा व कंधों की पेशियों की शक्ति और सहनशीलता को मापना, यानी arm and shoulder strength and endurance को यह मेजर करता है। इसका एडमिनिस्ट्रेशन ऑफ टेस्ट यानी प्रोसीजर क्या होता है, इसमें कर्ता दोनों हाथों से हॉरिजॉन्टल बार के बार को ओवरहैंड ग्रिप से यानी अपनी तरफ ऊपर की तरफ हैंड करके पकड़ता है। फिर परीक्षक के संकेत पर वह अपने शरीर को ऊपर की तरफ इतना ले जाता है जितना कि थोड़ी बार के ऊपर दिखाई दे। फिर वह पूर्व स्थिति में आता है, इसमें दोनों हाथ सीधे होने चाहिए। इस प्रकार उस क्रिया का अधिक से अधिक बार दोहराने का प्रयास किया जाता है। स्कोरिंग क्या होता है? सही प्रकार के chin ups को एक अंक दिया जाता है। इस प्रकार जितने chin ups सही प्रकार होंगे उतने ही अंक दिए जाएंगे, वही उसका स्कोर होगा। अब बात करते हैं दोस्तों Shuttle run. जैसा कि इसके बारे में भी आप जनरल बातें जानते हैं। इसका पर्पज होता है शरीर की स्पीड एंड एजिलिटी यानी गति और चपलता को मापता है यह। इसका टेस्ट एरिया क्या होता है? एक समतल मैदान पर 10 गज के अंतराल पर दो लाइनें खींची जाती हैं जो एक दूसरे के समानांतर होती हैं। एक रेखा को स्टार्ट लाइन और दूसरी रेखा को फिनिश लाइन या रिटर्निंग लाइन बोला जाता है। इसका प्रोसीजर क्या होता है? परीक्षा प्रक्रिया, कर्ता प्रारंभिक लाइन के पीछे खड़ा होता है। संकेत मिलने पर कर्ता स्टार्टिंग लाइन से रिटर्निंग लाइन तक जाकर उसे छूता है, पुनः प्रारंभिक लाइन की तरफ वापस आता है। इस प्रकार आना जाना 5 बार दोहराता, दोहराना जाता है। फिर कुल मिलाकर कुल दूरी 100 गज की हो जाती है। ठीक है, कुल दूरी 100 गज की हो जाती है। अब स्कोर किया जाता है, यानी कि Shuttle run में लगा हुआ कुल समय वही उसका स्कोर होता है। ध्यान देने वाली बात यह है कि इस परीक्षा के प्रमाप को बनाने के लिए 6 सिग्मा स्केल का प्रयोग किया जाता है। तो दोस्तों ये था आपका JCR test जो मोटर फिटनेस को मापने के लिए बनाया गया है। 1947 में ब्रेथी फिलिप्स ने बनाया था कॉलेज के छात्रों के लिए। तो दोस्तों I hope कि आपको अच्छे से समझ में आया होगा। JCR jumping, chinning, running, vertical jump, chin ups, shuttle run, यही तीन है इसमें। और इससे क्वेश्चंस पूछने वाले ये है कि जंप, Vertical jump क्या मेजर करता है, तो explosive muscular power of leg यानी कि पैरों की मांसपेशियों की विस्फोटक क्षमता। chin ups क्या मापता है? आर्म शोल्डर स्ट्रेंथ एंड्योरेंस, यानी हमारी बांह और कंधे की शक्ति और सहनशीलता। एंड Shuttle run क्या मापता है? हमारे स्पीड एंड एजिलिटी को मापता है। और कब बनाया गया? उन्नीस सौ सैंतालीस में ब्रेंथ ई फिलिप्स ने। किसने बनाया? ब्रेंथ ई फिलिप्स ने। JCR में कितने टेस्ट आते हैं? तीन टेस्ट आते हैं, vertical jump, chin up, shuttle run. यही क्वेश्चन, इस क्वेश्चन के अलावा कोई क्वेश्चन नहीं पूछ सकता है दोस्तों, यही क्वेश्चन इसमें पूछने वाले हैं। I hope कि दोस्तों ये टॉपिक आपको पूरा क्लियर हो गया है। एंड दोस्तों ज़्यादा से ज़्यादा अपने दोस्तों तक भी शेयर कीजिए, जिससे मुझे एक नया मोटिवेशन मिलता रहे, जिससे मैं डेली बेसिस पे आपके लिए वीडियोज बनाती रहूँ। एंड दोस्तों पहली बार विजिट कर रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए, जिससे जो भी मैं नया वीडियो नेक्स्ट टाइम अपलोड करूँ उसका नोटिफिकेशन आप तक पहुँचता रहे। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट टॉपिक के साथ, तब तक के लिए जय हिंद।